नमस्कार, दव हम्बलिंग एक्सपीरियंस चैनल पर आपका स्वागत है। यह एक सिकोया व्रक्ष है। इस पेड का नाम अमेरिकन सिविल वार जनरल विलियम शर्मन के नाम पर जनरल शर्मन ट्री रखा गया है। 275 फीट उंचाई वाला लगभग 36 फीट व्यास वाला और लगभग 103 फीट परिधी वाला जनरल शर्मन ट्री 52,500 क्यूबिक फीट आयतन के साथ प्रत्वी का सबसे बड़ा व्रक्ष है। इसे इस हिसाब से समझिये कि इतने आयतन में लगभग 14,84,400 लीटर पानी भरा जा सकता है। आयतन अनुसार यह संसार का सबसे बड़ा व्रक्ष है। सिकोया व्रक्ष अपनी लंबी आयू के लिए जाने जाते हैं और यह करीब 3400 वर्षों तक जिवित रह सकते हैं। एक अनुमान के मुताबिक जनरल शर्मन ट्री की आयू लगभग 2200 वर्ष है। लेकिन फिर भी यह विश्व का सबसे पुराना व्रक्ष नहीं है। दुनिया में सिकोया से उचे व्रक्ष है और सिकोया से आयू में पुराने व्रक्ष भी हैं परन्तु जनरल शर्मन सिकोया ट्री आयतन में प्रत्वी का सबसे बड़ा व्रक्ष है। सिकोया व्रक्ष संसार के कुछ चुनिंदा सबसे विशालकाए व्रक्षों में गिने जाते हैं। अमेरिका के पश्चिमी नेवाड़ा और कैलिफोर्निया राज्यों में पाये जाने वाले सिकोया व्रक्षों की चाल आरेंज या लाल रंकी होती है। तेजी से बढ़ने और लंबे समय तक जिवित रहने की खूबिया सिकोया को यूनिक बनाती है। इसकी वज़ एक खास तरह का रसायन टेनिंस जोके सिकोया को बिमारियों जंगल में पाए जाने वाले कीडों और सडने से बचाता है। इसकी मोटी छाल इसे जंगल की आग से भी बचाती है। इसके नीचे खड़े होने पर आप अपने आपको बहुत छोटा पाएंगे। आपके स्क्रीन पर आप एक गिरे हुए सिकोया पेड के तने को देख पा रहे हैं। अब प्रश्ण उठता है कि यह पेड जमीन पर कैसे और क्यूं गिरते हैं। सिकोया ट्री अपना बैलेंस एक या अधिक कारणों से खो सकते हैं। इन कारणों में रोड कंस्ट्रक्शन, अंडरग्राउंड पाइप्स, मिट्टी का कटाव प्रमुख हैं। बारी मात्रा में बर्फबारी और तेज हवा भी पेड को एक तरफ चुका सकती है। और गभ सिकोया ट्री का क्रोस सेक्शन आपको पेड की धारिया और जलने के कुछ निशान भी दिखाता है। पेड पर यह जो रिंग उपस्थित है यह पेड की लंबी उम्र, मौसम और इतिहास को दर्शाते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। आपको दुनिया के सबसे बड़े व्रक्ष के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ऐसे ही मनोरंजक और ज्यानवर्दक वीडियोस को पाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना और बैल आइकान दबाना ना भूले। धन्यवाद।